स्वागत है आप सभी का soft study यूट्यूब चैनल में। मैं हूं सौरभ और एक बार फिर से आपके साथ हूं एक और नई वीडियो को लेकर। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, माध्यमिक शिक्षक वर्ग दो की जो सेकंड काउंसलिंग की प्रोसेस है वो आज 6 अक्टूबर से स्टार्ट हो चुकी है और इसके डॉक्यूमेंट अपलोड होने लगे हैं 6 अक्टूबर से। तो कुछ लोगों के कमेंट आ रहे हैं, हालांकि इस पर एक वीडियो मैं बना चुका हूं कैसे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, रजिस्ट्रेशन कहां से करना है, कैसे करना है, कौन सी वेबसाइट से करना है। लेकिन कुछ कैंडिडेट हैं जिनके फॉर्म ओपन नहीं हो रहे या फिर कुछ कैंडिडेट हैं जो ओपन कर रहे हैं तो उनको जो है एक इंस्ट्रक्शन वहां पर मिलता है, एक नोटिस मिलता है, there are no vacancy for your subject. तो यहाँ पर दो महत्वपूर्ण सूचनाएँ हैं आप लोगों के लिए, एक ये वाली जो आप देख सकते हैं और एक इसके नीचे वाली, ठीक है। देखिए, सबसे पहले तो ये जो है ऊपर वाली, ये सभी के लिए है। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने 30 दिसंबर 2019 के विज्ञापन के आधार पर क्या किया था, दस्तावेज अपलोड कर सत्यापन कराया था, किंतु मेरिट लिस्ट में आपका नाम नहीं आया था, तो उन सभी अभ्यर्थियों के लिए क्या करना है, फिर से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, ठीक है। तो ये तो सामान्य आवश्यक सूचना है जिसके बारे में हम पहले की वीडियोस में बात कर चुके हैं। लेकिन जो दूसरी है, ये नीचे वाली, इसे आप देखिएगा। देखिए, ये आप देख सकते हैं, माध्यमिक शिक्षक नियोजन क्रम 2022 में अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि विज्ञान एवं सामाजिक विज्ञान विषय के लिए पद रिक्त न होने से इन विषयों के अभ्यर्थियों को प्रोफाइल पंजीयन एवं दस्तावेज अपलोड करने की सुविधा प्रदान नहीं की जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों, जिस कैंडिडेट को यह मैसेज मिल रहा है, there are no vacancies for your subject, उनके लिए यहाँ पर बता दें कि या तो आप विज्ञान सब्जेक्ट से होंगे या फिर सामाजिक विज्ञान से होंगे। यहाँ पर सामाजिक विज्ञान और विज्ञान के लिए पद रिक्त नहीं है वर्ग दो में, इसलिए आपको इस प्रकार का मैसेज शो हो रहा होगा। तो बहुत बड़ी बात है दोस्तों, एक प्रकार से कह सकते हैं कि डीपीआई ने या फिर गवर्नमेंट ने धोखा दिया है कैंडिडेट के लिए, विज्ञान सामाजिक विज्ञान में पद रिक्त नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे वैकेंसीज हैं, पद खाली हैं, लेकिन ये क्या कराना चाहते हैं इन्हें अतिथि शिक्षकों के माध्यम से, ठीक है, अतिथि शिक्षकों के माध्यम से ये क्या कराना चाहते हैं, यहाँ पर सेवाएं लेना चाहते हैं। इसलिए विज्ञान सामाजिक विज्ञान इन्होंने क्या कर दिया, एक प्रकार से जो पद हैं उनका लोप कर दिया है, ठीक है, उनके कोई पद खाली नहीं है। तो यदि दोस्तों आप विज्ञान सामाजिक विज्ञान से सब्जेक्ट से हैं तो आपको इस प्रकार का मैसेज शो हो रहा होगा। ये एक बड़ी खबर है और बहुत बड़ा धोखा भी है ये एक डीपीआई का, ठीक है, मध्य प्रदेश गवर्नमेंट का।
तो ये दोस्तों एक छोटी सी अपडेट थी, लेकिन कुछ अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी अपडेट हो सकती है जो इन दोनों सब्जेक्ट से हैं। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसी प्रकार की अपडेट आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेगी। मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।